इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
रहने दें, वो आमिर साहब का ना एक बड़ा पेट लफ्ज़ होता है कि कानों से धुआं निकल जाना। मैंने ये बैठ के रिपोर्ट सारी पढ़ी है, प्रोग्राम से पहले पढ़ी है मैंने।
हम्म।
एक तो उनको दाद मिलती है जो पाँच पाँच छः अफसरान हैं कि इन्होंने बैठ के मेहनत के साथ रिपोर्ट लिखी है और उनका बड़ा अच्छा नाम है। ये जो है इनके अबू बकर खुदा बख्श साहब हैं, very reputable, very honourable officer, बड़ी तारीफ है, पहले भी इंक्वायरी रिपोर्ट आती रहती है।
हम्म।
इसमें तीन चार बड़ी मज़े की उसमें चीज़ें। एक तो यह है कि चौदह साल, ये दो हज़ार इन्होंने दो में बनाया था, ओगरा बनाया गया था और 2016 तक इसके रूल्स नहीं बने।
सर लास्ट थ्री मिनट्स हैं। हम्म।
इसमें वो लिखते हैं कि इन्होंने धड़ाधड़ जिस रूल्स ही नहीं थे, इन्होंने बैठ के ओगरा एंड कंपनी ने इन्होंने लोगों को यहाँ लाइसेंसेस दिए हैं, इन्होंने यहाँ लोकल अपनी आके ऑयल मार्केटिंग कंपनी शुरू कर दी है, इन्होंने जिसका दिल चाहे बगैर किसी रूल्स के रेगुलेशंस के धड़ाधड़ इन्होंने ऑयल की इन्होंने यहाँ पे दिए हैं और जिसकी वजह से सारे आके इनके प्रॉब्लम हुए हैं इसमें।
हम्म।
दूसरा इसमें इन्होंने आइडेंटिफाई किया, जो बड़ी अहम बात है, जो आमिर साहब कहते रहते हैं, समटाइम मैं इनसे नहीं एग्री करता। उन्होंने कहा जनाब खुदा का खौफ करें, जिन तीन महीनों में यहाँ पे दुनिया भर में ऑयल जो है सस्ता था, दुनिया खरीद रही थी, India की मिसाल दी, उन्होंने सैंतीस मिलियन तकरीबन सैंतीस है कि ज़्यादा उसमें उन्होंने सैंतीस मिलियन, हाँ उन्होंने कहा कि तीन करोड़ और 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 यहाँ पे सत्तर लाख ये मैट्रिक टन उन्होंने वहाँ पे अपने प्रोडक्ट्स पेट्रोलियम की खरीदी है India ने।
सस्ता हुआ था। हम्म।
India के पास 130 दिन का जो उनके पास स्टॉक है, जब दुनिया का सस्ता तरीन तेल था, उन्होंने कहा पाकिस्तान के पास जो बारह दिन का भी नहीं बचता, हालांकि इन्होंने रखा हुआ है तीस दिन का, वो भी नहीं है।
हम्म।
उस वक्त हम खरीद सकते थे, लेकिन कभी ऑयल आपकी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, कभी आपने इन पर दबाव नहीं डाला, कभी आपने हुकूमत ने कोशिश नहीं की कि अपने ऑयल के स्टॉक जो अगर आपने करना है इसको थोड़ा सा बढ़ा लिया जाए, तब दुनिया में जब आके कीमतें उनकी कम होती हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें। इसमें जो उन्होंने बताया है और उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के तरीके पर डी जी ऑयल का लिखा है सर इन्होंने कि डी जी एल साहब जिसको लेके आए थे डेपुटेशन पर रख के इन्होंने रखा है सर पाँच साल से वो बैठे रहे हैं, उन्होंने उसका बताया है। फिर उन्होंने सेक्रेटरी, मौजूदा सेक्रेटरी असद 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 हयाउद्दीन साहब पे उन्होंने आके जिम्मेदारी डाली है, उन्होंने डी जी एल पे डाली है, उन्होंने ओगरा पे डाली है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को उन्होंने कहा है, खैर उन्होंने मेरा ख्याल सुनने में आ रहा है कल शायद कैबिनेट में ये रिपोर्ट जो वापस आएगी,
असद
हम्म।
इससे पता चलता है कैसे दो नंबरी हो रही है, ईरान से कैसे उसमें आ रहा है तेल जो है वो पंप किया जा रहा है, उसमें तकरीबन मेरा ख्याल उन्होंने चार सौ पाँच सौ बिलियन रुपीज़ का बताया जो टैक्स एवेजन चोरी हुई है हो रही है। और सबसे ज़्यादा मुझे अपने उसका ज़िले लैया का पता है सर कि वहाँ पर बहुत सारे ऐसी ऑयल कंपनी वहाँ पर खोल दी गई है लोकली तौर पर, जो कहीं रजिस्टर्ड नहीं है, जो किसी आपकी मल्टीनेशनल कंपनी से नहीं ले रही, वो ईरानियन तेल इस्तेमाल कर रहे हैं और उनसे कोई पूछ गुछ नहीं हो रही। इसमें एक बड़ा अहम इन्होंने सवाल उठाया है, इन्होंने कहा जनाब ये तो अरबपति बन रहे थे लोकल कंपनीज जो है, और इसमें बहुत सारे सियासतदानों के अपनी कंपनीज होती हैं, इनके फ्रंट मैन होंगे, इन्होंने इस तरह के दो नंबर करके कंपनियां बनाई हुई होंगी।
हम्म।
उसमें एक और लिखते हैं डिप्टी कमिश्नर का। ये कहते हैं डिप्टी कमिश्नर का ऑफिस जो था, जिसका ये काम था, वो चेक करता कि ऑयल इनके पास कहाँ से आ रहा है, ये किधर से आ रहा है, इनके पास ये रिजर्व्स पूरे के हैं या नहीं है। इन्होंने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पे बड़े सीरियस अटैक्स किए हैं कि ये जो ऑफिस था कभी बहुत पावरफुल था, बड़ा एक्टिव होता था, जो शॉर्टेज नहीं होने देता था।
हम्म।
कहते हैं वो डीएमजी क्लास, आपको पता है जकूटा जी मेरे भाई बड़े प्यारे, उन्होंने कहा मजाल इन्होंने कभी पेट्रोल पंप चेक किए हों, इन्होंने उनकी जाके पूरे आप कैसा रिजर्वेयर इन्होंने चेक किए हो, ये दफ्तर से निकलते नहीं है और कोई चेक नहीं करते कि आपके ज़िले में पेट्रोल जो है ये कहाँ से आ रहा है, दो नंबर आ रहा है, कौन ला रहा है या नहीं ला रहा। एक उस पर इन्होंने आके फोकस किया। मेरा ख्याल हुकूमत को डिप्टी कमिश्नर्स को भेजने की ज़रूरत है कि जो यहाँ पे लोकल कंपनीज का एक माफिया बना दिया गया है जिसके ज़रिए सारे के सारे आपकी बैठ के दो नंबरी कर रहे हैं, उसका ये क्या चेक करते हैं।
चेक किया जाए। हम्म।
प्लस ये रिपोर्ट जो है ये रिवील करती है कि इस मुल्क का सिस्टम जिसका मतलब है उसको पेट्रोलियम का देखें सात आठ अरब डॉलर की मेरा ख्याल हमारी हमारी इंपोर्ट है, जो उसको रेगुलेट करता है आपकी आपकी ओएमसी को, उसके रेगुलेशन ही नहीं है, उसके रूल्स ही नहीं है चौदह साल तक।
हम्म।
यार ये मुल्क आप कैसे चलाते रहे हैं, किस तरीके से आपने लोगों को लाइसेंसेस दिए और धड़ाधड़ देने शुरू कर दिए। मसलन मोटरवे पे जाएं, अब जरा बदमाशी देखें सर, बदमाशी देखें इससे। आप मोटरवे पे जाएं, आपकी जेब में पैसे नहीं है, आपके पास डेबिट कार्ड है, मोटरवे पे डेबिट कार्ड नहीं लेते सर। दर्जनों के हिसाब से पेट्रोल पंप लगाए हुए हैं, वो पता ये चला है बड़े बिग बिजनेसमैन है जिनके ये उन्होंने आगे से किसी और को लेके दिए हुए हैं। वो क्या करते हैं, कैश, आप डेबिट कार्ड नहीं लेते।
अच्छा। कैश में दे।
एक दफा मेरे साथ हो चुका है, मैं फंस गया, मेरे पास डेबिट कार्ड था, पैसे पूरे नहीं थे।
हम्म।
उन्होंने कहा हजूर ये नहीं हो सकता, कैश देंगे। मैं कि जनाब आप डेबिट कार्ड पे ये पैसे काटें। उन्होंने कहा जनाब मुमकिन ही नहीं है, इनसे पूछा जाना चाहिए इस पे, इस एफबीआर से और प्लस इस ओगरा से कि पूरे मोटरवे पे ये कौन से इतने पावरफुल लोग हैं, किन के पेट्रोल पंप हैं कि जो आपसे वो डेबिट कार्ड क्यों नहीं यूज करते, कि सिस्टम में आ जाएंगे, बैंकिंग का ट्रांजैक्शन हो जाएगी तो आपको तो पता चल जाएगा।
चार्ज कर लें। हम्म। हम्म। एग्जैक्टली। तो वो रजिस्टर।
रऊफ क्लासरा का वीडियो सुना। रऊफ क्लासरा पाकिस्तान के उन चुनिंदा पत्रकारों में से एक हैं जिन्होंने अभी तक उतना खुलकर इमरान खान का सपोर्ट नहीं किया। इमरान खान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रऊफ क्लासरा को टारगेट करते हुए बोला था कि ये रऊफ क्लासरा मुझे सिखाएगा। ये ट्वीट, ये वीडियो रऊफ क्लासरा के ट्विटर अकाउंट में पिन है। तो दोस्तों आपको बता दें, Pakistani media ने भारत की तारीफ़ की है उस मामले पर जिसे लेकर आप पता है आपको कि भारत ने तेल स्टॉक किया है। जब कोरोना महामारी चालू हुई थी उस टाइम पे कच्चे तेल के प्राइस बहुत नीचे गए थे, जिसके बाद भारत ने तेल का स्टॉक किया। भारत में तेल स्टॉक फुल होने के बाद भारत ने भारत के बाहर अमेरिका में तेल का स्टॉक किया। आपको बता दें भारत में तेल स्टॉक करने की कुछ सीमित ऑप्शन है। आपको पता होगा कि पिछले सत्तर सालों में हमारे पास तेल स्टॉक करने के भी उतने बड़े ऑप्शन नहीं है और ये कोई छोटी मोटी मतलब चीज़ें नहीं होती हैं जो पाँच छः साल में बन जाएं। इन्हें बनाने के लिए बहुत लंबा समय लगता है। आपको बहुत सारा तेल अगर स्टॉक करना है, आप समझ जाएं कि एक इतना बड़ा तालाब बनाना है, पूरा कवर होना चाहिए, मतलब उसमें ना धूप लगे ना कोई जा सके। तो समझ सकते हैं आप स्टॉक करने के लिए कितनी बड़ी चीज़ें बनानी पड़ती है। बहुत बड़े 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 मतलब टैंकर टाइप के बनाने पड़ते हैं। आपने अगर पेट्रोलियम प्लांट देखे हों तो आप समझ सकते हैं। तो वही भारत तेल स्टॉक कर रहा है यूएस में। हालांकि यूएस ने भी बहुत सस्ते दाम में हमें तेल स्टॉक करने के लिए वो प्रोवाइड किया है। तो भारत की उसी चीज़ की रॉब क्लासरा ने तारीफ़ की है कि भारत ने केवल इतने कम समय में 130 दिनों का तेल स्टॉक कर लिया है और पाकिस्तान केवल 12 दिन का तेल स्टॉक कर पाया है। इसे लेकर Pakistani media ने भारत की की है तारीफ़। दोस्तों, आपको बता दें, अगर कोई भी सिचुएशन भारत में या दुनिया में कहीं पे भी ख़राब हो सकती होती है तो भारत के पास अपना खुद का 130 दिन का तेल का स्टॉक है, जो कि बहुत लंबा समय होता है। 130 दिन में सिचुएशन बदल जाती है और फिर हालात नॉर्मल हो जाते हैं। अगर मान लीजिए जैसे कुछ वॉर वगैरह होती है तो उस समय तेल और ये सब व्यापार बंद हो जाते हैं, तो भारत के पास खुद का 130 दिन का तेल है। तो दोस्तों, इसी बात को लेकर Pakistani media ने तारीफ़ की। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ चैनल में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद दोस्तों, इसी तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल में ज़रूर बने रहें।